हेलो जी तो कैसे हो सारे इस लवबबर और इस वीडियो में बात करने वाले यार कॉंपलिटर प्रोगामी के एक नई डाटा स्ट्रिक्टर के बारे में जो कि है सेग्मेंटरी तो सेग्मेंटरी को स्टेप समझते हो चलेंगे कहां से बढ़ना है कितना डीप पढ़ना है कहां का से तक बांत करते हैं कोन-कोन से कodians करने है और से पीडियो में डिसकस होगा शॉर्ट इंपल सवीडियो बनाया है ओस्थ्यी त्रा आइगा है कि सारी की सारी चीज़े इस वीडियो कर लें तो चार्ट करते हैं यार की सेग्मेंटरी है क्या है तो सेग्मेंटरी बेसिकल एक डाटा सक्टर आपका इसके कोशन के तुरू समझते हैं तो जैसे मेरे पास एक एरे हैं तो यह एक एरे के अंदर अब मुझे क्वेरी आती है कि मझे 0 से 2nd इंडेक्स तक के elements का सम चाहिए ठीक है अगली कोईरी के आप मुझे 2nd से लेके 5th index का सम चाहिए ठीक है अगली यादे 0 से लेके 4th का सम चाहिए ठीक है तो इसमें तरीका क्या मेरे पार या तो मैं linear जाओं कि हर बार आइडरेट करता हूं और और एड करता हूं तो हर क्वेरी के लिए यादि क्वेरी मतलब तो पहली कोईरी थी कि 0 से लेके 2nd index तक का सम चाहिए ठीक है तो जितने भी element होंगे इसमें तीन करना है तो मुझे सेगमेंटरी को यूज करना है यह उस टाइप का data section आपको range वाले position पर जब भी processing करनी होगी तब आप इसको यूज करने वाले हो अब यह तो था कि मैं आपको बता जिए कि क्या होता है आपको समझना पड़े है कि इसको build कैसे करना है बनाना कैसे है मतलब implementation, query कैसे मार की कि जब मैं पस query आ रहे है कि हम 0 से रुकर समझ चाहिए तो कैसे processing करके जो मैंने build कर रहा है segmentator उसो processing कैसे लगाऊ कि वो data निके मेरा result निकल के आज जाए ठीक है और third update, update कैसे करना है कि मुझे अगर बोल जाए कि इस range में जितने वी element है उनको इस तरीक से update करन तो अपन तीन operation सीखने वाले है, build करना segmentary को, query मारना segmentary और update करना, update आपके एक node वी हो सकती है और एक range भी update हो सकती है, तो segmentaries को पूरा समझने के लिए, बिल्कुल भाई, zero level से मुझे पता ही नहीं कहा है segmentator भी मैं जितना थे आप भी समझ नहीं आजा, उस level से लेके implementation में कर उसके और सारे concept में clear हो जाए, तो आप ये वाली video follow कर सकते हो, video थोड़ी जादा लंबी है, पर आपके सारे के सारे concept जो clear हो जाएगे, ठीक है, advice यह है कि 1.75 पे वीडियो को देखना, तो मज़ा भी आएगा और समझ भी आएगा, पर time थोड़ा कम based होगा, पर वीडियो बह तो आपको implementation से खाए गई है, अब जिसने नहीं देखिए उसको में बता जाता हूँ कि range minimum मतलब आपको एक range दिये कि 0-2, 2-4 या किसी बहीं भी range, 0-2 मतलब index की बात करना होगा, उस range में आपको जो भी minimum element है वो बताना था, अब ऐसी एक और question हो सकता है, range maximum query, range sum query, तो इस check के question है, segmentary पे देखे जाते हैं, तो आप time complexity की बात कर लेते हैं, हमारे पास 3 operation है, build, update और query, build करने में segmentary को में time लगता है, o of n, o की जो में बात करूँ तो वो big o की बात कर रहा हूँ, query की जो में बात करूँ तो महाँ पे लगए कि off login, और update की जो में बात करूँ, single element को update करने मे off login, और जब मुझे एक range update करनी है, तो off and login, अब मैं चाहता हूँ, जो range update में इतनी जादा time मुझे लग रहा है, इसको मैं कम कर पाऊ, तो यहाँ पे concept होता है, lazy propagation, तो lazy propagation में समझने के लिए आप ये वाली दोनों वीडियो में से कोई भी एक follow कर सकते हो, एक GRG की वीडियो है एक तुशार रॉय की वीडियो है, दोनों में सही समझा रहे है, जिसमें आपको अच्छा लगा आप वह follow कर सकते हो, और lazy propagation माला concept आपको clear हो जाएगा, तो आप range update भी कम टाइम में कर पारे हो, अब यहाँ पर questions की बात करते हैं, starting करते हैं बहुत ही प्यारी questions के साथ, जैसे BST में कोशन होता है, largest BST in a tree, या largest BST in a binary tree, तो उच ट्राइप के लेवल का कोशन है, SPOGE का GSS1, और बड़े प्यारा कोशन है, जब करोगे तो मज़ा आजाएगा, सौल होने के बाद, जब बहुत ही प्यारा कोशन है जब implementation करोगे, अब कुछ और questions कर लेते हैं, जब आपने range minimum query, range sum query, range maximum query, और GSS1 कर लिया है, अब जब आपने ये सारे कोशन कर लिया है, उसके बाद हम करेंगे, SPOGE का KGSS, ANDROUND, DQuery, Frequent, KGSS, और NiceDate, जब ये सारे कोशन आप कर चुके हो, उसके बाद हम आएं कुछ अच्छे, बहुत अच्छे लेवल कर ले कोशन के बाद ही, इतना करने के बाद आप थोड़ा used हो जाओगे, implementation वाले पार्ट में, तो अब आपको थोड़ा high level पकडाते हैं, ठीक है, high level पकर हम जाएं, मतब है तो ये medium level के ही, पर high level ही मान के चलो, बहुत अच्छे कोशन सा है, तो पाँच कोशन है, इन कोशन में आपको एक rule follow करना है, जो आ इन कोशन के अंतर जो मैं बताने वाला हो, अगर आप एक गंटे का दिए अप्रोच नहीं सोच पाए, तो एडिटोरियल देख लेना, ध्यान से समझना की कैसे कैसे thought process लगा है, कैसे approach है, इसकी ठीक है, तो वो चीज आपको सोच नहीं है, तो इन 5 कोशन में अगर तो वो चार कोशन है, क्यूसेट, काउन्स, जेट्री, और देब्मैक, तो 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 इतना कर लोगे, तो सेग्मेंट्री वाला पाट आपका बिलकुल डंटरादन है, और आप मान सकते हो कि अगर अगर कोई भी कोशन आईगा सेग्मेंट्री में तो आप पुन सुकाल कर बाकि और भी कोशन सेट्वांस लेवल के, आपके लिए यह सार तो करीदूँगा, एक्स्ट्रा भी कर दूँगा, कुछ होते हैं, बच्छें को जादा कोशन करने होते हैं, तो वो कर सकते हैं वहां से, बाकि इस वीटो में इतना ही था, दो बाले पर देख लिए क्या क्या सेग्मेंटरी होता क्या है, वो बड़ी इस ही दो गुंटे वाले वीडियो में देख लिया, बेल कैसे करना है, उसके बाद अप्डेट वाली सीज को अप्टिमाइज करने के लिए आपने लेजी प्रोपाकेशन सीख लिया, इतना ही होता है कॉम पर यडियो के अंदर इतन लाइक करना और डिसलाइक करना तो डिसलाइक करना गुदिशन यह है कि आपको जा के बताना पढ़ेगा कि आपना इसलाइक क्यों हो किया, अतलब अपन इप्रूब भी तो करेंगा ना यार और इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के चाहु